दोस्तो नमस्कार शुआगत है आपके अपने यूट्यूब चैनल एक्रोटेकिंश टड़ी में और दोस्तो मैं हूँ अर्विद्यादब दोस्तो फिर में हाँ जीनूं आपको एगरिकल्चर प्रेक्टिस टेस्स फोर्थ लेकर आ दोस्तो आज के प्रेक्टिस टेस्ट में हम खर्पतबार से बनने वाले जो भी कॉशन पूछे जाते हैं आपके agriculture competitive exam में तो वो है हम कॉशन लेके आए ठीक है दोस्तो अगर आप कर रहे हैं किसी भी agriculture competition की तैयारी तो दोस्तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्पून है क्योंकि दोस्तो हमने इस वीडियो में वो ही कॉशन को लिया है जो अक्सर आपके एकजाम में पूछे जाते हैं ठीक है दोस्तो हम इस वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं दोस्तो खर्पतबार विज्ञान के जनक कौन है दोस्तो कौन है इसका आंसर है बी यानि जेंथरोटल दोस्तो खर्पत्वार बिग्यान के जनक कहा जाते हैं नेक्स्ट दोस्तो निम्न में से सक्री पत्ती बाला खर्पतवार है ए है बड़ी दुधी बी है जंगली पालक सी है गहुंसा और डी है बध्वा दोस्तो सक्री पत्ती बाला जो आपका खर्पतवार है वो कौन है आन्सर के अन्नाम ञत्ता है आपको पहले अभी बता दिया मैंने तो गहुंसा का अन्नाम है यानि ए आन्सर से है तो दोस्तो राष्ट्य खर्पतबार अनुसंधान संस्थान कहां पर है तो राष्ट्य खर्पतबार अनुसंधान संस्थान A. इंदौर B. जबलपुर C. ग्वालियर D. C. होर तो दोस्तो राष्टी खर्पतबार अनुसंदान संस्थान कहाँ पर है बताईए आंसर सही है B यानि जवलपूर आपका राष्टी खर्पतबार अनुसंदान संस्थान इस्तित है ठीक है दोस्तो बात करते हैं नेक्स्ट आपके पांचवे कोशन की पांचवा कोशन है आपका सबसे पहले खोजा गया साकनासी था दोस्तों A.240 V है सिमाजीन C. एट्राजीन D. ब्यूटकलो दोस्तों सबसे पहला कौन से साकनासी खोजा गया था बताए 240 यानि A. आंसर सही है नेक्स्ट है आपका ऐसे खरपतबार जो बिदेशों से भारत में आए क्या कहलाते हैं दोस्तों A. है बॉलेंटियर वीड B. है एलियन वीड C. है अनिस्टकारी वीड और D. है ओपली गेट वीड दोस्तों आंसर इसका सही कौन सा है है नि B B. दोस्तों एलियन वीड जो की विदेशों से हमारे हैं आगे हैं खरपतबार उनको एलियन वीड कहा जाता है आगे बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट नेक्स्ट है आपका लेंटाना केमरा सर्वपताम भारत में किस देश से आया था लेंटाना केमरा जो खरपतबार है वो सर पताम भायत में किस दिसस्य आいる, A है अमिरीका, B है स्रिलंका, C है कैनेडा, D है आस्टेलिया, तो दोस्तो, लेन्टाना केमरा का से चाहना आयता, आंसर इसका सई है, B यानुी स्रिलंका, स्रिलंका से सबसे फिहले, आपके हां लेंटाना केमरा आया था नेक्स दोस्तो अमरेंस का पौधा कितने बीज उतपन करता है एक 1000 वी है एक लाख चानवाजार सी है चालीस जार दी है 38 तो आंसर इसका सभी कौन सा है यानी अमरेंथन्स का पौधा एक पौधा लगवग 1,96,000 बीज आपके उत्पन कर देता है ठीक है दोस्तो तो आपको ये समझ में आगया बात करते हैं आगे next स्वायवीन की JS335 एक बैराइटी के साथ NRC 7 किस्म के पौधे उगाना किस प्रकार के खर्पदबार का उधारन है तो दोस्तो मतब एक आपकी स्वावीन की बैराइटी खड़ी हुए JS335 अगर उसमें इसका आपका यानी सापिक शिक इसका सही आंसर है निम्न मैंसे एक बीच पत्रिय करपदवार है एसे चों दोस्तो निम्न मैंसे परजी भी खरपदवार है दोस्तो बताईए परजी भी कौन सा है आपका बिल्कुल अमर बेल इसका अंसर एकदम सही है दोस्तो परजी भी खरपता कौन सा है आपका अमर बेल दोस्तो नेक्स्ट मक्का की फसल के लिए उपियोगी साकनासी है आपका टोटल स्टम परजी या आपका समी रूट परजी भी है या आपका टोटल रूट परजी या इनमें से कोई नहीं है दोस्तो बताए आंसर कौन से सही होगा बिल्कुल C आंसर सही है पून मूल परजी भी यानि टोटल रूट परजी था नेच्ट दोस्तो सबसे पहले गाजर गास कहां देखा गया गाजर गास जो एक खरपतवार सबसे पहले कहां देखा गया नेच्ट दोस्तो बिस्ब में सरवाधिक उप्योग होता है किसका ए साकनासी का वी है कीटनासी का सी है फपूननासी का और डी है आपका चूहनासी है नहीं रोड एंटी साइट का दोस्तो बताए बिस्ब में सरवाधिक उप्योग होता है आपका किसका बिल्कुल सही है साक गांस, C मोथा, D कांस, दोस्तों, चोड़ी पत्ती बाला जो खर्पतवार है, इसका अंसर सही है, A, यानि बत हुआ आपका चोड़ी पत्ती बाला खर्पतवार है, नेक्स दोस्तों, अठावरा, रभी का खर्पतवार है, A, जंगली दहन, B, चौलाई, C, गहुंसा, गहुं रभी की फसल, क्लियर हुआ, बात किते हैं, दोस्तों, नेक्स्ट आगे, नेक्स्ट आपका सरबादिक साकनासी का उप्योग किस फसल में उप्योग किया जाता है, सरबादिक साकनासी किस फसल में उप्योग की जाती है, A, कपास, V, गहुं, C, धान, D, च, दोस्तों सरवादिक साकनासी किसमें उपयोग किया जाती है बिल्कुल B नमर यानि गेहूं में साकनासी सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाती है और अगर कीटनासी की बात आई तो वो कपास में यूज किया जाती है नेक्ट दोस्तों भारत में सरवादिक आपका उपयोग किया जाता है बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट आपके आगे कॉशन 21 की खर्पतबार किसी फसल के साथ पृतियोगता करते हैं किसके लिए इस्थान बी है नमी, सी है पुसकतत डी है सभी, तो दोस्तों इसका अंसर सही होगा डी यानी सभी, कर्पतबार आपके इस्थान, नमी, पुसकतत तीनों के लिए पृतियोगता करते हैं फसल के साथ इसके दोस्तों ड्रयॉपसी नामक बीमारी का समन किस कर्पतबार से ड्रयॉपसी का मतलब होता है गंजापन दोस्तों यह है आपके बीमारी गहुंसा के कारण बी है लेंटोना सी है गाजर घांस और डी है सत्यानासी दोस्तों इसका अंसर सही है डी सत्यानासी दोस्तों सत्यानासी के जो बीज होते हैं सरसों के बीजों के साथ मिल जाते हैं और वो तेल में जब पेरा जाता है तो तेल में आ जाता है इसका तेल यूज करने पर लोगों को drop cinema यानि गंज़ापन हो जाता है नेक्स दोस्तो एटराजीन है A है कबक नासी, B है साक नासी, B है कीट नासी, C दोस्तो C है कीट नासी और D है मकन नासी दोस्तो दोस्तो एटराजीन क्या है आंसर सही है बी यानि साक नासी इसका आंसर सही है दोस्तो धतूरा वा मकोई किस कुल के खरपतबार है धतूरा वा मकोई दोस्तो ए है ग्रैमनी बी है कमपुजटी C है सोलेनी C और D है मालवे C दोस्तो धतूरा और मकोई बताईए आप किस कुल के खरपत बार है बिल्कुल आंजर सही है इसका C यानी सोलेनी C कुल के आपके धतूरा एबं मकोई खरपत बार है ठीक है दोस्तो बात करते हैं आगे बहुत मैत पुन थे दोस्तो अगर 25 में से आप 25 ही कर लिए दोस्तो बहुत अच्छी बात है अगर आपने पहले बार हमाले सभी वीडियो देखें इनका अप ठीटी कल परा है पूरा पढ़ लिया है तो ये आप O.T. पूरा कर सकते हो पहले आप थोरी पढ़िए देन आप्टर आप उसका टेस्ट जरूर करें ठीक है दोस्तो 20 से अगर कम की हैं तो थोड़ा आपको पढ़ने की अवश्रकता है अगर आप तयारी कर रहे हो किसी भी अगरी कल्चर कॉंपेटिशन की कॉल करके या बॉट्सप करके हम से आपका जो भी डाउट है वो किलियर कर सकते हैं ठीक है दोस्तो वीडियो कैसा लगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो comment box से लेका जरूर बता हैं ठीक है दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के बात करेंगे हम कल आज के लिए इतना ही दोस्तों नमस्कार